तो वो जो नोकरानी रहती है वो सेवी का जो रहती है सेवा करने वाली होती है जाडू लगाने वाली हो बर्तन वाले हो कोई आधिक आधिक हो सेवा करने वाली जो सेवी का हो जिसको डाटा गया है जिसको डाट दिया है वो पोच्छा लगाते लगाते जाडू लगाते लगा देखाएं आप लोगों ने, कोई सेठानी अगर किसी को डाट दे, कोई नोकरानी आदी, कोई कोई सेविका को, कोई सेवावाले को, तो वो धीरे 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 अंदर ये अंदर बुद बुद आती रहती है बुद बुद आती रहती है इतने में सेठानी उससे पूस्ती है क्या बोल रही है तू यह मैं समझना कि मैं जानती नहीं हूं मैं समझती नहीं हूं तु यह मैं समझना कि मैं जान नहीं रही हूँ तु मनी मन कुछ बुद्भुदा रही है बोल जल्दी से क्या बोल रही है सेठानी ने डाटा और नोकरनी अंदर यंदर थोड़ा थोड़ा बुद्भुदा रही है बुद्बुदा रही है कुछ कुछ बोलती जा रही है और अपना काम करती जा रही है जाडू लगा रही है पोच्छा लगा रही है फिर पुछा से ठानी न है मैं सब जानती हूं तो कुछ न कुछ बोल रही है सही वता क्या बोल रही है क्या बुद्बुदा रही है क्या मन म कथा करती है कि तुम भी भगवान के मंदिर में जब पहुचो तो बहुत बहुत चिड़ चिड़ करकर नहीं बहुत चिला कर नहीं जैसे एक सेवी का एक नोकरानी बुदबुदाती रहती है और सेठानी करती है मैं सब जानती हूँ उसी तरह भगवान के मंदिर में पहुच क पर जब हिर्दाई से आप भगवान शंकर को धीरे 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 कहेंगे तो श्यू भी कहते हैं कि मैं सब जानता हूं तेरे हिर्दाई की दशा को में पहचानता हूं मैं तेरे मन की बात को तेरे हिर्दाई की बात को मैं अच्छी तरह से जानता हूं मुझे मालूम है तो क्या कहा है शंकर भगवन के नाम के आगे इश्वर लगा हुआ है आप कोई भी नाम बोल दो जो आपको यहाँ दो कपिलेश्वर महेश्वर कुबरेश्वर गोपेश्वर चमपेश्वर आप कोई भी नाम बोलोगे शिवजी के नाम के आगे इश्वर जुड़ा हुआ किसी भी नाम का पुच्चारण कर लोगे श्यो महापुराण की खथा करती है कि भगवान संकर का कोई भी नाम पुकारोगे आप अक्षेश्वर बोलो आप लक्षेश्वर बोलो आप अगनिश्वर बोलो आप पिपलेश्वर बोलो कपिलेश्वर बोलो कुबरेश्वर बोलो तुम्हारी मर्जी पड़े जिस नाम को तुम्हें पुकार ना पुकारो उसके पीछे इश्वर लगाओगा इसका मतलब क्या यहां शंकर नाम तो नहीं लिखा कि कपिल शंकर अक्ष शंकर अगनेश शंकर नहीं यहां भगवान शिव के परत्वी पर मरत्यू लोक में जितने भी मंदिर होंगे उस पे जो नाम लिखा होगा आप उसे पड़ेंगे कपल श्वर, अगनेश वर, अक्षेश वर, तारकेश वर आप जितने भी पड़ेंगे महांकाल श्वर, ओंकार श्वर, केदार श्वर, भीमाशंकर श्वर, जितने नाम अप पड़ेंगे उसमें आपको श्वर शब्द मिलेगा है सोमे श्वर, प्रम्ब का श्वर ऐसा कोई श्वर का नाम नहीं जिसमें श्वर शब्द नहीं जुड़ा क्यों? किसलिए? वो श्वर शब्द का संबोधन किसलिए? क्यों? राम जी के नाम के आगे कोई श्वर सब्द नहीं लिखा भगवान श्री राम भगवान कृष्ण के आगे कोई श्वर सब्द नहीं लिखा भगवान श्री कृष्ण भगवान नारायन के नाम के आगे श्वर सब्द नहीं भगवान श्री नारायन भगवान श्री हरी केवल एक शिब ऐसे हैं जिनके नाम के पीछे इश्वर सब्द जुड़ा हुआ है कुंदे इश्वर अक्षे इश्वर अगने इश्वर पिपले इश्वर केदार इश्वर महांकाले इश्वर ऐसे ओमकार इश्वर कुबर इश्वर इश्वर शब्द जुड़ा हुआ इश्वर शब्द से मतलब क्या है जितने लोग भारत की भूमी के ही नहीं विदेश में भी बेट कर अगर आस्था चेनल के मध्यम से जो शुमहा पुरान की कथा सुन रहे हैं आपके बच्चे भी एक दिन आपसे प्रिश्ण कर सकते हैं कि ये सारे भगवन के नाम राम जी है, कृष्ण जी है, पर संकर जी के जितने मंदिर जाओ उसके नाम के आगे इश्वर क्या जुड़ा हुआ है इश्वर क्यों जुड़ा हुआ, किसी है, क्या कारण है जो इश्वर नाम जुड़ा हुआ है तो कहा, शुमहा पुरान की कथा करती है, गर्ध सहीता करती है और भगवान संकर की संद पुरान सुन्दर काशी खंड में बढ़नन करती है कि भगवान शिव को विश्वेश्वर कहा गया, कुंदेश्वर कहा गया, अक्षेश्वर, लक्षेश्वर कहा गया, इश्वर सब्द से मतलब ये होता है कि भगवान शंकर के शिवलिंग के पास जब कोई मनुष्व पहुचता है, वो अपने मुख से कुछ कह पाए, ना कह पाए पर जैसे ही शंकर के शिवलिंग के करीब में पहुचा या शंकर के शिवलिंग के सामने से भी निकल गया तो भी शंकर उसके हिरदय की बात समझ जाते हैं और उसका भंडार भर देते हैं इश्वर शब्द ही वह शब्द है हम जिन माता जी के अठेरे हैं बुजूर गए हैं बहुत और बहुत सेवा में लगी रहती हैं भगवान की बहुत बहुत सेवा और उनकी भक्ती के कारण उनके चेहरे का तेज भी बहुत बुजूर गए हैं बहुत जब हम जैसे ही गनोद में पहुँचे और हमारे रुकने की विवस्था पहले कहीं थी फिर कहीं हुई तो माता जी की यहां जब पहुचे तो उन्होंने एक बात कही माराजी हम हमेशा टीवी में कथा सुनते थे टीवी में देखते थे और हमेशा ये शरीर हमारा इत्ता चलता नहीं है तो कभी कथा में नहीं जा पाए पर भोले नाजी को जब हम एक लोटा जल चड़ाते थे इस पर्श करते थे बाबा का तो बाबा से कहते जरूर थे कि एक बार कहीं ना कहीं महाराजी से मिलना तो हो हमें नहीं मालुम था कि भोले ना ते इतनी जल्दी करपा कर देंगे और यहां आजाए अब जरा समझीएगा जरा परसंग का स्मर्ण करियेगा राम जी के नाम के आगे श्री राम भगवान लिखा भगवान कृष्ण लिखा भगवान श्री नरायन लिखा भगवान श्री हरी लिखा भगवान इंद्र लिखा सारे देवताओं के नाम के आगे इश्वर शब्द का संबोधन नहीं आया पर शिव शंकर भगवाने के जितने नाम आये कुंद इश्वर कपालेश्वर महंकालेश्वर ओमकारेश्वर कुबरेश्वर जितने भी शब्दार उसमें इश्वर सब्द को जोड़ा है किसलिए और जितने कथा सुन रहे हैं आस्ता चैनल के माद्याम से जितने कथा सुन रहे हैं फेस्बूक यूटूब के माद्याम से और जितने कथा सुन रहे हैं इस नई राजपुर गनोत की पवित्र भूमी पर बहुत ध्यान देना कथा कियो बहुत इस्मर्ण करियेगा कथा कियो इश्वर शब्द जुड़ा कई भार हमने कथा के माध्यम से कहा शंकर भगवान के मंदिर के अंदर नहीं जा सकते मत जाओ शिव जी को एक लोटा जन नहीं चड़ा सकते मत चड़ा पर इतना तो करो कि शंकर भगवान के शिखर का दर्शन तुमको हो जाओ ये भी नहीं कर सकते तो इतना तो करो कि शंकर जी के मंदिर के सामने से निकल कर चले जाओ मंदिर के सामने से निकल कर जाने में भी क्या फल मिल सकता मंदिर के भगवान संकर का शिवलिंग है उसके सामने से निकल कर जाने में भी क्या फल मिल सकता क्या हमें फल की प्राप्ति हो सकती है क्यों नहीं चुम्बक उस चुम्बक में एक तत्व होता जो दूर से भी खीच लेता चुम्बक दूर से भी अपने तत्व वालों को खीच लेती है लोहे को खीच लेती है चुम्बक लकडी को नहीं खीचती चुम्बक कागच को नहीं खीचती चुम्बक कपड़े को नहीं खीचती चुम्बक प्लाश्टीक को नहीं खीस्ती, वो अपने तत्व की चीज को खीच रही खिश् Math He चुम्बक अपने तत्व की चीज को खीच रही रिंख लिंग पुरान की कथा में इसकंद पुरान की कथा में भागवान संकर का वर्णन करते हुए नरवधा पुरान की कथा में स्पष्ट किया गया अगर पानसो मीटर की दूरी पर भी अगर शंकर का मंदिर है पानसो मीटर की दूरी पर भी अगर शिव का मंदिर है और आप वहां से निकल कर जा रहे हो आप वहां से निकल कर जा रहे हो और आपको मालूम है कि मंदिर यहां शंकर का है और आपने इसमर्ण कर लिया कि मैंने सुना है यहां एक शू मंदिर है पुराना है बहुत पुराना है गाड़ी से जा रहे थे किसी ने कह दिया यहां एक बहुत पुराना शू मंदिर है किसी ने कह दिया कि यहाँ पर एक बहुत पुराना शुमंदिर है और आपके स्मर्ण में आ गया कि यहाँ बहुत पुराना शुमंदिर है और आपके हरदय में आ गया मैं भी कभी दर्शन करूँगा यहाँ बहुत पुराना शुमंदिर है आप कभी आपने उस शिवालय का दर्शन नहीं करा आप कभी उस शिवालय तक नहीं पहुचे आप कभी शिवालय में दर्शन करने नहीं पहुचे पर आपकी चित्त वृत्ती में आ गया कि यहां 500 मीटर की दूरी पर 1 किलो मीटर की दूरी पर देड़ किलोमीटर की दूरी पर एक शिवालय है बस तुमारे हिर्दय में आया जैसे ही आया तुमने कुछ महा नहीं पहुचे तुमने महा पहुचकर प्रणाम भी नहीं करा फिर भी तुमारे दिल में अगर कुछ तुमने भगवान शंकर से उसी समय जैसे ही सुना वैसी तुमने शिव से कह दिया तो वो शंकर तुमको मेगनीट की तरह चुम्मक की तरह उस बात को खीच ही लेते है शिवतत्व की प्राप्ति अब किसी ने कहा गुरु जी ऐसा होता है क्या कि शंकर जी का मंदिर देड़ किलो मीटर दूर है और हम यहां सोच रहे हैं और भाबा स्विकार कर लेगा हम आप से पूछते हैं या जितनी मेरी बेहने बेटी हैं जितनी मेरी जीजियां बेटी हैं जितनी मेरी बेटे बेटी हैं जितनी मेरी माताएं बेटी हैं जितने मेरे भाई बैठे हैं हम उन से पूछते हैं इमान बारी से बोलना कभी तुम्हारे साथ में ऐसा हुआ की नहीं हुआ पहले सुनो फिर बताना की ऐसा हुआ की नहीं हुआ कभी तुमने सुना होगा कभी तुमने विचार करा होगा कोई चीज तुम घर में बेठे-बेठे विचार कर ली, मुझे मेरी मोसी की याद आ रही है, या मुझे मेरे मामा की याद आ रही है, या मेरे पिता जी की याद आ रही है, या मेरे बहन की याद आ रही है, या मेरे पास में मेरी मोसी की लड़की रहती थी, उसकी याद आ रह लिए या फिर उसका कोई प्हबर आगई यह उयुद्ish आपके साथ में भी हुआ लिए याद किया और वो कहीं ना नहي कि एक दिन में पाऊन्स दिन में कनी में चार दिन में अंतली कुझा सुच्छक हो गया तहहीं पर नहीं सहीं और तरंग पहुची तो उसने भी कहा मुझे भी तुमारी बहुत याद आ रही थी इसलिए मेरा मन करा कि मैं तुम्हें मिलने आगूँ यह तरंग है आप शिव को कहीं पर भी बेट कर भजलो शिवलिंग जहां होगा वो आपको खीच कर आपकी कामना पून कर ही देगा जहां होगा आप जहां बेट कर बोलोगे शंकर भगवान के मंदिर में नहीं जा सकते जल नहीं चड़ा सकते तो शिखर का दर्शन कर लो शिखर का दर्शन नहीं कर सकते तो शंकर भगवान के मंदिर के सामने से निकल कर चले जाओ शिवजी के मंदिर के सामने से निकल कर जाओगे शिवलिंग में वो तेज होता है शिवलिंग में वो उरजा होती है चलो एक बात आपसे पूस्रते हैं आपने कभी सुना होगा की नहीं सुना होगा हमको नहीं मालोग। शिवजी के मंदिर में जो शिवलिंग होता है उसको जोतिर लिंग कहते हैं की नहीं कहते हैं। बोलो जम के बोलो। कहते हैं ना। तुमारे घर में भी जो शिवलिंग है छोटा सा भी है तो भी वो जोतिर लिंग ही कहलाता। तुमारे घर के पास में जो शंकर जी का शिवलिंग है मंदिर है उसमें जो शिवलिंग है वो भी जोतिर लिंग ही कहलाता। कि शंकर भगमान के शिवलिंग को जोतिर लिंग भी का ले जोती का मतलब क्या होता प्रकाश जोती का मतलब क्या होता उर्जा प्रकाश जोती का मतलब क्या होता अंधकार को मिटा कर उजाले कियों लेकर जाओ अब जो समझ गया उसके लिए समझ है नहीं तो कई लोग होते हैं एक आदमी साइकिल लेकर जा रहा था बाजू में से एक महिला जा रही थी महिला जा रही थी साइकिल ले जाते ले जाते उसकी साइकिल उसने महिला में ठोग दे अब महिला को आ गई गुस्सा उसको गुस्सा आया महिला को और महिला ने का अकल नहीं है तेरे में बेवकूफ है लक्षण नहीं है तेरे में पगला है ब्रेक नहीं मार सकता था तेरे में अकल नहीं है ब्रेक नहीं मार सकता था इतने में साइकिल वाला बोला पूरी साइकिल तो मार दे अब ब्रेक क्या अलग से मार नहीं ते साइकिल मार दे अब महिला मन में सोचे थी पक्के बेवकूफ से ही पाला पड़ा अब मैं इसको बोल रही हूं कि ब्रेक नहीं मार सकता था तो क्या कर रहा है कि पूरी साइकली तो मार देए अब क्या ब्रेक अलग से मारें जो नहीं समझा उसके लिए यह अज्ञानता है जो समझ गया जिसके अंदर यह भाव प्रगट हो गया कि शंकर का शिविलिंग जोति लिंग है प्रकाश देने वाला जोती देने वाला उर्जा देने वाला अंधकार मिटाने वाला ऐसी जिन्दगी के कितने अंधकार है एसे आपके और हमारे जीवन के ना जने कितने अंधकार हैं जिसको मेरे देवदीदे महादेव ने मिटा दिये जिन्दगी के ना जने कितने कितने अंधकार कितने अंधकार और वो कहते हैं ना नाम महादेव का जो दिल से लिया करते हैं नाम महादेव का जो दिल से लिया करते हैं उनी भक्तों को मेरे शिव प्यार किया करते हैं नाम महादेव का जो दिल से लिया करते हैं उनी भक्तों को मेरे शिव प्यार किया करते हैं कहीं पर बेट कर तुमारी मर्जी पड़े जहां बेट कर तुमारा मन करे वहां बेट कर तुम एग बार दिल से जब पुकार लो महाकाल को उस समय पर महाकाल तुमारे सामने खड़े विल जाते हैं शिवलिंग का मतलब है उर्जा देने वाला शिवलिंग का मतलब है प्रकाश देने वाला शिवलिंग का मतलब है जोतिरलिंग जोती देने वाला पुंज देने वाला उजाला देने वाला एक अलग से उर्जा एक अलग से बल और फिर निवेदन करूँगा यहां बेटी हुई सारी माताओं से मेरी जीजियों से मेरी जीजाओं से मेरी बेटीयों से बेटाओं से माताओं से भाई बंदों से निवेदन करूँगा जिस दिन तुमारी जिन्दगी में दुख तुमें घेर कर रखा हो संसार में ऐसा कोई पेदा नहीं हुआ जिसकी जिन्दगी में दुख नहीं आया बड़े से बड़े महात्मा से लेकर छोटे से छोटे मानव तक को दुख जरूर घेरता बड़े से बड़े एक तर से लेकर छोटे से छोटे कंडेक तर तक को दुख जरूर घेरता है ऐसा नहीं कि दुख नहीं आएगा और दुनिया में कोई महाराज तुमसे आकर कह दे कोई महाराज तुमसे आकर कह दे, कोई महाराज तुम्हारे पास में आकर कह दे कि मेरे पास आकर बेड़े जाओ, मैं तुम्हें दुख नहीं आने दूँगा समझ लेना पक्का बेव को बना रहा दुनिया में कोई महाराज तुम्हारे पास में आकर कह दे कोई जोती साचारे तुमारे पास में आ कर कर दे कोई बिदवान तुमारे पास में आ कर कर दे कि में दुख नहीं आने दूँगा तुम मेरे पास आ कर बेड़े रहा समझ लेना पक्का बेव को बना रहा दुख जब भगवान राम को आया दुख जब भगवान कृष्ण को आया दुख जब माता जानकी जी को आया दुख जब स्वयम नारेन को आया दुख स्वयम ब्रह्मा को आया दुख स्वयम शिव को आया ऐसा हो यह नहीं सकता कि संसार में दुख किसी के खाते में ना आये खाते में दुख जरूर आता है बस इतना याद रखो कि उस दुख को तुमें निकालना कैसे है उस दुख को तुमें समाप्त कैसे हरना है वो केवल एक केवल एक चीज है जो दुख को समाप्त कर सकती है तुमारे हाथ से चड़ा हुआ एक लोटा जल क्यों? क्योंकि तुम्हारे हाथ की रकील को वो एक लोटा जल संकर भगवान के शिवलिंग का इस पर्स हाथ की रकील को बदल देता भागे की रकील को बदल देता थोड़ी मेहनत हाथ की बाकी कृपा भोले नात की तुम्हारी उर्जा तुम्हारे भीतर एक बल शुपरदान का बहुत सारे महराज मिलेंगे तुमको जिन्दगी में बहुत मिलेंगे जब टीवी खोलोगे, मोबाइल खोलोगे, यूटूब निकालोगे डेर सारा महराज तुम्हारे सामने आ जाएगा डेर सारा तुम ढूंड तेरो किते महराज चीए तुमको किलो के भाव में मिल जाएगे सब तुमको ग्यान देते मिलेंगे कोई कहेगा ये मत चड़ाओ, कोई कहेगा ये चड़ाओ, कोई कहेगा हैसा करो, कोई कहेगा, वैसा मत करो, कोई कहेगा, जल पीओ, कोई कहेगा पूरी जिन्दगी अपने मन को पक्का करना प्राद algum कर आए, जबसे मेरे शंकर भगवान के जल का आचमन करना प्रारम करा है जबसे मेरे श्यू मंदर में जाड़ू लगाना प्रारम करा है जबसे मेरे शंकर जी के मंदर में पोछा लगाना प्रारम करा है तब से मेरे बाबा ने मेरा हाथ पकड़ लिया तो एक समय मैंने कोरोना महमारी में देखा था दो-दो रुपे के मोहताज हो गई थी खाने के लिए मोहताज हो गई थी कुछ नहीं था सब कुछ समाप्त हो गया था तब मैं क्या करती तब मेरे देवादीदे महादेव को मेंने जल चड़ाया तब मेरे बाबा ने आज तक मुझे समाल कर रखा और उन्नती की सीड़ी पर चड़ाए मेरे भगवान देवादी दे महादेओने मुझे उन्नती की सीड़ी पर चड़ाए अब कोई कुछ भी कहे आग लगे बस्ती में जम के बोलजार आग लगे बस्ती में आप बन रहो मस्ती में क्या किसको रोई है चाधरतान के सुख एक शिवभक्ति का बगवान शंकर को जल चड़ाना भगवान शंकर के ऊपर जल चड़ा कर भगवान संकर से अपने मन की बात शिवभ कहीं पर भी यो बहुत दूर भी है तो तुम्हें कांत में बेट कर उसको य नमामी शमी शान निले वारे बुर्पं दे भुंधं याक्त कर्म प्रम् नमामी शमी शान निले वारे बुर्पं दे भुंधं याक्त कर्म प्रम् नमामी शमी शमी शान निले वारे बुर्पं दे भुंधं याक्त कर्म् नमासिवाय ओं नमासिवाय ओं नमामी शमी शान निले वारे बुर्पं दे भुंधं दे भुंधं याक्त कर्म् कुल देभूंब्यापुर्म पेश्वरू उसको जहाँ बेच कर भजोगे वहाँ मिल जाए वहाँ कि शिवलिंग को जोतिलिंग करते हैं एक माता जी ने राजनन्द गाउं में कथा थी ओनलाइन भिलाई में कथा पूर्ण हुई और मालूम पड़ा कि जहां कथा लोमनी में होने वाली थी वहाँ पानी भरा हुआ था कीचड बहुत था कथा पानी भरे होने के कारण बस दल दल होने के कारण बस अनुमती ना मिलकर वो कथा राजनन्द गाउं में बहुत शिवभक्त वहाँ पहुच रहे थे पर परशासन ने तीन च्छाउनिया बना दी सो सो मीटर पर सब को रोकने के लिए अब एक एसी अडभंग शुभक्त अएसी अडभंग अडभंग जिसके लड़के को एक बड़ी बिमारी किडणी की हो गई और वो उसके बच्छे की किडणी पूरी ख़राब अब दिखयेगा जराया उसके किडणी पूरी ख़राब हो गई बच्छे की और डाक्टर ने कह दिया कि या तो खिटनी बदलो या ये बच्चा रहेगा नहीं डायलेसेस चालू हो गया हर दो दिन में डायलेसेस हो रहा अब उसको किसी ने कह दिया कि भिलाई की कथा पूरी हुई है और कथा अब ओनलाइन समस्ती नहीं थी कि उसको टीवी पर सुनना है, मोबाइल पर सुनना है, घर पर सुनना, वो आ गई और हमको तो नहीं मालूम पर कुछ है, लोगों ने उसका फोटो खीचा, फोटो वाइरल हुआ भेजा गया। जो तीन चाओनिया प्रिशासन ने बनाई थी सो सो मीटर पर तीसरी चाओनी के बाहर वो है, बेरी गेट जहां लगा हुआ था, बास बंदा हुआ था उसके दूर पर, एक पेड़ के नीचे उसने अपनी पन्नी बिछाई, चाता लगाया, और वहाँ अपना मोबाइल रखकर और पूरी पास दिन की कथा उसने वहाँ सो, पूरी पास, आते जाते लोगों ने उसका फोटो बनाया, वीडियो बनाया और पूछा कि तुम यह कथा, यहां बेट के सुन रही हो, कहां से आई हो, कहीं जारखंड और चतिस गड़ की बॉर्डर पर उसका निवास है, वहां का उसने वर्डन किया, उस गाउं का नाम भी उसने बताया, हम वहां से, क्यों, मेरे बच्चे को डाक्टर ने कहा है कि किड्नी बदलना है, या फिर ये डाइलेसेस दो-दो दिन में हो रहा है, और मेरा बच्चा हॉस्पिटी में है, अब डाक्टर ने जमाद दे दिया, आ उसको कहा, सीवर वाला महराज तो कहता है कि शंकर पे जल चड़ाओ, वो जल का आच्चमन कराओ, बस उतना बहुत, जाओ अपने बेटे के पास, नहीं, आप तो मेरा विश्वास कहता है कि मेरा बाबा ठीक जरूर करी, और पाच दिवस तक उसने अपनी जगा नहीं छोड करी, राजनन्द गाओं के कुछ लोग वहां से निकलते तो भोजन का पेक्रीट दे जाते, भोजन कर लेती, बेठी रेती, अच्छी, और भगवत भजन महीं बेटकर, शिरी शिवाय, नमस्तु भ्यम्यम्द जबते, वो राजनन्द गाओं की कथा हुई, उसके दो दिन बाद वो सीहर पहुच गई, और बाबा को जाकर प्रणाव करकर करती है, मेरे बेटे की किड्मी न काम करना प्रारम करा, मैं बाबा को धन्यवाद देने के लिए आई, ये विश्वास जीतता है, ये भरोसा जीतता है, वो परिशान हो जाता है, और जिसको बीस साल तक उलाद नहीं हो, तो दुनिया के लोगताने दे दे देकर मार देती, एक बेठी है, मैं राजेश्वरी चंद्रा पतिश्री हरी शंकर चंद्रा ग्राम बेला धुला जेजेपुर सकती से आई हूं 36 गड़ कई बेठी हो तो हाथ हिला सकती है मेरा मोबाइल नमबर यह है मैं राजेश्वरी चंद्रा पतिश्री हरी शंकर चंद्रा ग्राम बेला धुला जेजेपुर सकती से आई हूं 36 गड़ मेरा मोबाइल नमबर यह है कई बेठी है क्या कई बेठी हो तो ह अगर कहीं बेटी हो कि कैमरे में दिख रही है हाँ ठीक ठीक दिख रही है बच्चा लाए हो साथ में गोदी में लो कि अगर लिया इसको लिया लिया मैं राजेश्वरी चंद्रा पती श्री हरी शंकर चंद्रा ग्राम बेला दुला जेजेपुर सक्ति से आए हैं 36 गड़ मेरा मुबाइल नमबर यह है मैं बाबा का क्या वर्णन करूं साधी के दो साल इंतजार करा बच्चा होगा 3 साल 4 साल 5 साल 6 साल 7 साल 8 साल इंतजार करते करते 19 साल निकल गए और 19 साल बच्चा नहीं हुआ है कि जब 19 साल निकल गए बच्चे के लिए तरस थी रही किसी का बच्चा मेरी गोदी में आजाता था तो लोग उस बच्चे को वापिस ले लेते थे क्योंकि मेरे गर में उलाथ नहीं हुए थी लोग करते थे ये बांज है बच्चा नहीं है इसका अपने बच्चे को भी लोग मुझे गोधी में नहीं देते थे गुर्वेब अब मैं करून तो करून क्या बिलासपूर के डाक्टर, रायपूर के डाक्टर सब जगा जाकर नाक्पूर के डाक्टर तक का इलाज करवाया पर बच्चे का सुख नहीं बच्चे दानी में गठान बताते थे इसलिए बच्चा ठेरता ही नहीं था डाक्टर ने कह दिया तुमारे यहां कभी संतान नहीं हो सकते तब आखरी में शिव महापुरान की कथा सुनना प्रारम करी पशुपतिनात का व्रत किया सफेद आंकडे की जड़ का प्रयोग करा और तिल्दा नेवरा में अगस्त महीने में दो हजार तेविस में कथा श्रमन करी और जब दो हजार तेविस में तिल्दा नेवरा में कथा श्रमन करी वो भ कानी भी गिर रहा था और वहाँ बेट करका थाश्रवन करी新たinky महिने में और वाबा की कृपाएशी divis हम वहाँ से लोड कर आयक और वाबा का पशुपति वड़त करना प्रारम करना चलगalities कि तेरहों को बाबा की कृपा से मीरे घर में 20 साल बाद उलाद प्रापते। उत्रत्न की प्रापते। 15-6-2024 को मेरे घर में उला दूए और तिल्ला निवरा में अगस्त 2023 में खत्था सुनी थैंगा है। मैं बाबा को धन्य वाद देने के लिए आए हूं। एक विश्वास, एक भरोसा, और जब हम पंडाल के मध्य में बेट कर टीवी चेनल पर जो कथा सुनते हैं, आस्था चेनल पर जो कथा सुनते हैं, जो जहां बेट कर कथा सुनता है, दिल से पुकार, हम तो महराष्ट वालों से भी कहेंगे, तुमारी यहां 23 से 29 आगस्त तक साथ दिवसिये नांदेड में श्युमहापुरान की कथा है, पंडाल में बेट कर बाबा से परातना करते हुए, अपने दिल से बाबा से इतनी विनाय करो कि बाबा तुमारी जोलिया खुशियों से भड़े, हर्याना वालों से कहेंगे, तुमारे यहां जब कथा है, गुड़ गाओं में तब वो कथा कर इस पान कर, दिल से बाबा, जब एक विश्वास, एक भरोसा, आप लोग इतने सारे बेठे हो, आप सत्य बोलियेगा, आप लोगों से कभी हमारा एक आ जान तमें कभी, कहीं मिलना हुआ है, जम के बोलो जरा, नहीं, क्योंकि हम मिलते भी नहीं, केवल संकर की भक्ति करो, शिवजी के मंदिर जाओ, एक लोटा जल चड़ाओ, संकर का गुणगान करो, हमको इसके आगे कुछ भी नहीं, हमको मत पकड़ो, पकड़ना है तो संकर भगवान को जोतिर लिंग भी करते हैं, आपके घर में जो शिवलिंग रखा हुआ है, आपके घर में जो शिवलिंग रखा हुआ है, वो शिवलिंग छोटा सा है, हमारे घर में जो शिवलिंग है, वो पाशान का है, हमारे घर में जो शिवलिंग है, वो लकडी का है, ह हमारे घर में जो शिवलिंग है, वो काच का है, हमारे घर में जो शिवलिंग है, वो ऐसा है, वो पारत का है, पीतल का है, तामबे का है, इस्टिल का है, हमारे घर में जो शिवलिंग है, वो ऐसा है, कभी ना सोचिए, आप ये विचार करिए कि आपके घर में जो शिवलिंग ह उसमें संकर की एक जोती है और हमारे घर का शिवलिंग किसी जोतिलिंग से कम नहीं है हमारे घर का शिवलिंग किसी जोतिलिंग से कम नहीं है उसमें एक जोती है उसमें उर्जा है आप से पूछे हैं यहां जितनी मेरी जीजियां बेठी हैं वो बता सकती हैं इमानदारी से बोलना साधी के अगर 20 साल हो जाएं तो संतान की आस रेती है क्या अरे बोलो तो जमके साधी के 20 साल बात कोई सोच सकता है कि उलाद होगी संतान होगी साधी के 20 साल बात कोई विचा ओर्मातमा कि श्रणागति घला पकड़ रहा है और परमातमा की श्रणागति तब प्राप्त करें जो आस श्रूट मेरे पर। बाबा तेरे ही भरो से हवाई चूडती जावाई बाबा डोर हत्तो छटी नावे में घटी जावाई बोले में तेरी पतन शंभो में तेरी पतन हवाई चूडती जावाई बाबा डोर हत्तो छटी नावे में घटी जावाई बोले में तेरी पतन शंभो में तेरी हवाई बिचूडती जावाई बाबा डोर हत्तो छटी नावे में घटी जावाई जब एक विश्वास है घर के शिवलिंग को भी जोतिल लिंग के तुल्य समझी आज़ाई जब एक विवलिंग के शिर लिंग के शिया जावे अभी छटे महिने में हुआ है दो हजार चोवीस के और देड़ महिने का है एक बार जोर गरता लिए जाकर स्वाता है खाली ना जाता हुआ है दर से तुम्हारे खाली ना जाता कोई दर से तुम्हारे में भी खड़ी हूँ नंदी बाहे पसाए अपने रदे से लगा लो लगा लो गिरा जा रहा हूँ उठालो खालो बोले अपने डर से अब तो ना तालो गिरी जाड़ी हो उठालो खालो भगवान को जो दिल से कहोगे प्राथना करोगे विनाय करोगे निवेदन करोगे घर के शिवलिंग को भी जोतिलिंग से कम ना समझे घर के नसदीक में जो शिवलिंग है उसको भी जोतिलिंग से कम ना समझे दूर से निकल कर जा रहे हो बहुत किसी पेड के नीचे किसी शिवाले में किसी देवाले में शिवलिंग है और वहां से निकल कर जा रहे हो शिवलिंग में वो तेज होता है शिवलिंग में वो बल होता है वो आपको खीच लेता है खीचता है बहुत लोग मिलेंगे आपको जो आपको मना करेंगे कि शिवलिंग पे जल मत चड़ाईए शिवलिंग तक मत जाईए दिन बढ़ टीवी खोलोगे तो कोई न कोई महराज शिमाह पुराण की निंदा करता हुआ मिल जाएगा आपको शिवलिंग पे चड़ाई जल मत पिया करो संकर जी पे चड़े हुए जल के पीने की लोग निंदा करते हैं पर ऐसे महराजों को भी धन्यवाद है जो कभी दारू पीने के लिए मना नहीं करते पर जल पीने को मना करते है आज तक कभी दारू पर डिवेट नहीं हुआ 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 किसी टीवी पर कभी डिवेट चला डारू पर डिवेट चलता है तो संकर्जी पे चड़े हुए जल पर डिवेट चलेगा बेलपत्र पर डिवेट चलेगा बेलपत्री की पत्ती पर डिवेट चलेगा संशमी के पत्र पर डिवेट चलेगा सब पर चलेगा दारूपर नहीं चलाए उल्टा जपो सुल्टा जपो केसे भी जपो मरा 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 जपते रहे तो राम मिल गया दिल से अगर भजोगे तो परमात्म कहीं पर भी प्राप्त हो सकता बस भजने वाला चाहिए जपने वाला चाहिए जपो जिस भाव से जपोगे उस भाव से शिव तुमारे सम्मूख में हो जाए कि इतना सुन्दर व्यक्ठान बढ़ना नाता है इदरा तलकथा में अपन सुन रहे थे कि माता पारवती जी पूजन की ठाली लगा कर श्रामन महिने की पूजन कर रही है माता पारवती जी और श्रामन के महिने की पूजन जमाता पारवती जी कर रही है और वहीं पर जलंधर आ जाता है जलंधर वहीं आ गया और जलंधर को समझाया था देवरिशी नारद ने जलंधर को समझाया था स्वयम ब्रह्मा जी ने जलंधर को समझाया था स्वयम इंद्र ने जलंधर को समझाया था स्वयम नारयन ने कि देख शंकर भगवान की अरधांगनी माता पारवती पर गलत दृष्टी मत दे गलत सोच मतर गलत रिचार मत कर तुझे समझा रहा हूँ ये शंकर जी की अर्धांग मी माता पार्वती जी है ये जगत जन्नी जगदंबा अंबा दुर्गा भवानी है इस पे गलत दृष्टी मत दे गलत मत सोच अच्छा सोचोगे तो दुन्या का सारा सुक तुमको प्राप्त होगा एक पत्र है देखिए झाल है ये मैं सोच तुमको प्राप्त आने बीयोगख्त प्राप्त जाँ मेरा नाम किरन बेश है मेरे पती का नाम फुश्पेंदरा सिंग बेश कोरवा से हो मेरा मोबाइल नंबर ये है कहीं बेठी हो तो हाथ हिलाइए कहीं बेठे है हाथ हिलाओ एक बार मेरा नाम किरन बेश कहीं बेठी हो तो हाथ हिलाइएगा आप ही है श्री शिवाय नमस्तु बेश आजाओ एक बेल पत्र ले जाना जाए मेरा नाम किरन बेस है मेरे पती का नाम पुश्पेंद्रा सिंग बेस है कोरवा से आई हूँ मेरा मोवैल नंबर ये है मैं बाबा का क्या वर्णन करूं गुर्देव 2013 में मुझे जाच में पता चला कि मेरे बच्चे दानी में गाठ हो गई है डाक्टर ने कहा कि इसका आपरेशन करना पड़ेगा मैंने पहली बार 2013 में गाठ का आपरेशन कर वा लिए जब आपरेशन कराया कराने के बाद में ठीक हो गए पर 2018 में फिर वापिस गाठ हो गए अब 2018 में गाठ हो गई तो डाक्टर ने कह दी अब तुम्हारा शरीर आपरेशन के लायक नहीं है फिर भी अब अगर डबल से तुमको यह गाठ हुई है तो आपरेशन भी होगा और इसकी जाच भी कराना पड़ेगी अब मैं घबरा गई कि एसी कौन सी बिमारी मेरे शरीर में हो गई कि इसकी जाच भी जाएगी मेरी छोटी ननन बेबी दीदी बोली भाबी अब आपरेशन नहीं कराना अपने को अब तुम एक काम करो कि टीवी पर कथा आती है आसन लगाओ और बाबा की कथा को श्रबन करो गुर्देव मैंने भगवाण संकर की कथा सुनना प्रारम करी और भगवाण देवदीद महादेव की कथा रेगूलर सुनती 2011 में डबल से गठान हो गई डॉक्टर आपरेशन का बोल रहा है जाच के लिए गठान को भेजने का बोल रहा है और मैंने 2011 से कथा को श्रबन करना प्रारम कर दिया 2022 आ गया कथा सुनती रही और 2022 जब कथा श्रबन करते करते हो गया तब मैंने 2012 में बापिस अपनी गाठ की जाच कर आई और गठान की जब जाच कर आई तो उसमें गाठ थोड़ी छोटी हो चुकी थी फिर मैं बापिस 2023 में सीहोर गई वहां से रुद्राक चलाई बाबा का पूजन अर्चन करना प्रारम करा शिवजी के मंदिर जाना प्रारम करा वहा लेती और बाबा का मैं क्या गुर्गान करूं गुर्देयों आज में 2023 में मैंने बापिस डाक्तर साब के पास जाकर रायपुर जाच कर आई तो मेरी गाठ पूरी गल चुकी थी और मेरा पूरा शरीर अब ठीक हो चुका है मैं बाबा को धन्यवाद देने के लिए आई एक शिवततत बदद एक शंततत बड़िए जब हमारा विश्वास प्रवल हो जाए जब हमारा भरूस प्रवल हो जाए अले जाए एक भाव एक विश्वास अपने भी तरदी सारी समस्या का हल बोलबम का नारा है जरजम के बोलो जम के बोलबम का नारा है शंकर भगवान अपने आनंद के साथ विराजे हैं और माता पारवती उनकी सेवा में लगे पूजन की तैयारी पर कहां से लाओं गंगा कहां से लाओं गंगा पूजन में लगे गा कर एक वक्ति में ली मैं ले लाओं अपार पढ़ी गए और भूले स्वीच सेवा हमसे नाउबी शिवतत्व में दूबी हुई है शिवतत्व बलवान संकर की अविरल भक्ति में माता पार्वति हूँ कांवडिया कांवडिया लेचल पन लीपा, कावडिया, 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 लेचल पन लीपा जहां मिराजे भोले बाबा कावडिया लेचल पर लीवार पर लीवार पर लेचल रपनराम कर दो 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 झाल झाल चटा में इन्ने के घंगा मिराजे चटा में इन्ने के घंगा मिराजे आत में इन्ने के घंगा मिराजे चटा में इन्ने के घंगा मिराजे हात में इन्ने के घंगा मिराजे हात में इन्ने के घंगा मिराजे सिर्पे सोही चचन्दा प्यारा सिर्पे सोही चचन्दा प्यारा सिर्पे सोही चचन्दा प्यारा सिर्पे सोही चचन्दा प्यारा गन सर्पों काहार का वडिया जी चन्द शिव के दार का वडिया जी चन्द शिव के दार कर दो जी उचन्दा जाव कि अवड़ ट्स सकतिगा कि अवड़ कि दो बार कि अवड़ कि वड़ कि वड़ कि वड़ कि वड़ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बोला वाला है मत वाला बोला वाला है मत वाला इनका रहता अंग का प्याला पीता रहता अंग का प्याला बोला वाला है मत वाला बोला वाला है मत वाला पीता रहता अंग का प्याला पीता रहता अंग का प्याला बगतो का है ये रख वाला बगतो का है ये रख वाला बगतो का है ये रख वाला का बगतो काल वालिया निछ आन्फेस फ्ही पाओ का वालिया निछ आन्फेस आन्फेस वाळ थ वाला जहां भी राजे बोले बाबा जहां भी राजे बोले बाबा दन्भी में अस्वार कावणिया भी जल पर लीका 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 झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कंस कर दो कर दो स्लम्म हूँ पड़े भाव से दोनों हातों से हूँ जो है हूँ बढ़े ह् निया है स्लेजय आर्ग आवड़ी आदे चल पर लीपा आवड़ी आदे चल पर लीपा जहां विराजे बोले बाबा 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 आवड़ी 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 बाबा भगवान शुर से अपने होड़ाई की बात करेंगे, जहाँ जगा मिले वहाँ बेट कर, दिल से बाबा से अपने मन की बात बाबा को बात कर, साथ में बोलेंगे आप और हम सम्मिल के श्री श्रीवाय नमस्तुर। श्री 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 श् गुकातो हो मारा, ओ खोला संग गुकातो हो मारा शीवा संगर जपू तेरी माला बोले माबा जपू तेरी माला बोला सब दुक कातो हो मारा बोला सब दुक कातो हो मारा देशे मंगल मंगल कारी देशे मंगल मंगल कारी सम्षाने वासी अमारा सम्षाने वासी अमारा बोला सब दुक कातो हो मार बोला सब दुक कातो हो मार भगवान देवत्य महादेव का चरीत्र कहरा है श्यो महापुरान की कथा वर्णन कर रही है भगवान शिव का चरीत्र कहरा है मा पारवती जी शिव की अराधना में ली जलन धर्माता का सुरूप देती कलकथा में कहा था परिस्त्री और परधन द्यक्ति को भरवात कर देती बचो केवल रामन ही नहीं लंका दिपती लंकेश ही नहीं जलन्धर भी पर इस्त्री के कारण जलन्धर का भी पूरा नाश हो गए बचो जलन्धर ने जो देखा पारवती जी को अर्ट पारवती जी तो अपने पूजन अराधना में शिविस्तूती में डूबी हुई थी भगवान शंकर की खक्ति में डूबी हुई थी माता पारवती उन्होंने ध्यान नहीं दिया कि जलन्धर मुझको देख रा श्युमहापुराण की कथा करती है कि प्रयास करना की शंकर के मंदिर में जब पूजन करने जाओ श्युमहापुराण की कथा को पंडाल में श्रवन करने के लिए जाओ शिवाले में धर्शन करने के लिए जाओ तब ये मन में रख कर जाना कि दुनिया के लोग मुझे देखें वो अलग बाते पर में किसी को ना दे हमारी सोच गलत हो जाते है हमारे विचार गलत हो जाते है प्रती दिन वाटसब पर प्रती दिन मोबाइल पर प्रती दिन डिवेट में प्रती दिन टीवी पर रोज प्रति दिन बंगलादेश के लिए रोज की रोज डिवेट चल रहा है रोज की रोज सोशल मीडिया पर रोज की रोज चल रहा है कि वहां के हिंदूों ने ऐसा करना था वहां के हिंदूों को ऐसा करना था वहां के हिंदूों को ऐसा करना था हम तो कह रहे हैं कि डिवेट करने से पहले और सोशल मीडिया पर कुछ लिखने से पहले आप भी सनातनी हैं आप अपने छेत्र में, अपने मोहले में, अपनी कालोनी में, अपनी सोसाइटी में, अपने गाओं में, अपने खेड़े में, अपने छेत्र में आप सोशल मीडिया पर लिखने से ज़्यादा जरूरी है कि आप अपने सनातनियों को कितना एक गृत कर रहे हो और कितना जोड़ कर चल रहे हो कितना जोड़ कर चल रहे हो और कितना एक गृत कर रहे हो यह आप पर निर्भर कर दो अपने आपको हमको प्रबल बनाना पड़ेगा अभी अभी लोमनी की कठा में हमने एक बात कही थी अपने आपको प्रबल बनाओ अपने आपको सनातन धर्मी एक जुट होकर चलने का प्रयास करें किसी की सामर्थता नहीं कि फिर कोई तुम्हारे ऊपर उपली उठा ले हमें समाजों में तोड़ा जाता है ये समाज बड़ी है ये समाज छोटी है ये ब्रामन है ये चत्री है ये बैश्य है ये शुद्र है इसमें हमें तोड़ दिया जाता है फिर हमें धर्मों में विवाजित कर दिया जाता है ये ये धर्म का है वो वो धर्म का है और हमको तोड़ कर हमारी जाती में समाज में धर्म में तोड़ कर फिर दुनिया के लोग उसका फाइदा उठाते हैं और तोड़कर हमको अलग करकर फिर अपना फायदा उठाने का प्रयास करते हैं और सनातन धर्म को नीचे दिखाने का प्रयास करते हैं उसको समाप्त करने का प्रयास करते हैं आप में बल होना चाहिए लोग हमसे कते महराज जी शंकर जी के मंदिर में जाने से क्या होता है शिव जी को एक लोटा जल चणाने से क्या होता है शंकर भगवान के मंदिर में जाने से क्या होगा शंकर को जल चणाने से क्या होगा शंकर को जल चणाने से क्या होगा ये दुनिया के लोग कहने से पहले विचार करो कि हमारा सास्त्र क्या करता है हमारा धर्म क्या करता है सास्त्र करता है कि अगर सनातन्यों को जुड़ना है तो अपने मंदिर में जाना प्रारम करो जीरे धीरे सनातन धर्म मजबूत होना प्रारम हो जाता है जना परारम करो एक लोटा जल चणाना परारम करो भगवान की चोख़ज तक जाना परारम करो तुमें देख कर दूसरे हो प्रेरा मिलेगी डूसरे से थीस प्रेरा मिलेगी कुछ से जोते को प्रहणा मिलेगी प्रहणा मिलते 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 एक जुट हो और भूलो नहीं आप और हम सब इखट्टे और भोले नार जी के पठ्थे कि चिंता नहीं नहीं कि क्या बोलते हैं आप और हम सब जम जम के बोलो जड़ा इखट्टे और भोले नाथ के पठ्थे कि का इचिंता करने कि बोल बम का नारा है सारी समस्या का हल भगवान शिव किश्रन आगती का फल प्राप्त लेखा जलंधर ने परमाता पारवती जी ने ध्यान नहीं दिया पारवती जी का ध्यान नहीं पारवती जी देखी नहीं जलंधर बापिस आया जलंधर ने बापिस आकर तुरंट राहू को बुलाया और राहू को बुला कर से राहू साूंड ठीक नहीं चल रहा तुम्हारा सिटी सीटी सा लग रहा है जैसे चोंगे चलते हैं है जलंधर को जलंधर ने राहू को बुलाया और राहू को बुला करका जाओ हमारा भीभाख का प्रस्तावश लेकर जाई है हमारे विवहा का प्रस्ताव ले जाओ तो राहू ने पूछा कि विवहा का प्रस्ताव कहां लेकर जाना है राहू पूछ राए कि आपके विवहा का प्रस्ताव कहां लेकर जाना है तो कहा विवहा का प्रस्ताव संकर जी क्या लेकर जाओ शिवजी क्या हां किसके लिए राहू ने जैसे पूछा कि विवहा का प्रस्ताव लेकर जाओ तो जलंधर ने कहा विवहा का प्रस्ताव लेकर जाओ तो राहू ने पूछा किसके लिए लेकर जाओ आपके विवहा का प्रिष्टावा खिर किसके लिए लेकर जाओं तो कहा संकर भगवान की धर्म पत्नी पार्वती से हम विभा करना चाहते हैं विभा आप राहू को यह बात ठीक नहीं लगी पर जलंधर ने थोड़ा सा क्रोध दिखाया जलंधर ने थोड़ा सा कुट और जलंधर ने जैसी क्रोध दिखाया क्रोध दिखाते से ही क्रोध दिखाते ही गुस्ता दिखाते ही राहू को जाना पड़ा जैसे ही राहू पहुचा शंकर भगवान नेत्रबन करकर बेठे ते पार्वती जी पूजन की तयारी कर रही थी श्रामन का महिना था और श्रामन का महिना और माता पारवती जी पूजन की तैयारी में लगी हुई भगवान शंकर की पूजन के साथ सजा रही है तैयारी कर रही है पूरे साल एक लोटा जल और सावन में जम जम के बोलो जरजम के दो लोटा जल स्रावन में दो लोटा जल चली मा पार्वती जी के स्रावन के महिने में दोनों हातों में जल था पूजा की ठाली रख चुकी थी शिवलिंग का निर्मान कर चुकी थी शंकर भगवान सम्मुक में थे नेत्र बंद कर अपना राधना में लीन थे इतने में राहु आ गया शंकर भगवान के अर्धांगनी माता पार्वती के हाथ में दो लोटा जल है और सामने सम्मुक में शिवलिंग है और वो पार्वती मैया भगवान शंकर की भक्ती में डूबी हुई है उन्हें कोई चित नहीं, कोई मन नहीं, कहां देखा जाएं। श्री शिवाय नमस्तु। श्री शिवाय नमस्तु। श्री शिवाय नमस्तु। श्री शिवाय नमस्तु। लीन माता पर्वती। राहू ने आवाज लगाई भोलेनाथ जी किया संकर भगवान के दर्वाजे पड़। हर हर। जैसे ही आवाज लगाई हर हर महादेव। जैसे ही पुकारा शिवाजी का नाम भगवान संकर का नाद किया। नाद होते से ही शिवाजी के कानों में शब्द किया। भगवान भोलेनाथ राहू को देख रह थे। राहू ने आवाज लगाया। हम विभा का प्रस्ताव लाएं हैं जिब जी ने मन में सोचा ना तो मेरी अभी ना तो मेरी कोई बेटी है वियाल और ना मेरे कोई अभी यल और लगन तुमसे लगा बेठे जो होगा देखाड़ा यहाँ एक महिला बेठी हुई है जिनको 19 साल से उलादे हो रही है और 19 साल से उलाद हुई पर एक भी उलाद जिन्दा नहीं रही साथ बार संतान ने जनम लिया साथ बार 19 साल कोई दो साल का हो गया कोई छे महिने का हो गया कोई चार महिने का कोई जनम लेकर पास साल का हो गया कोई तीन साल का हो गया आखरी में वो बच्चा मर ही गया मेरा नाम अन्सुया बगेल पती का नाम अनुच बगेल पत्रा इंद्र प्रस्त रायपूर छत्तिस गड़ की रहने वाली हूँ कई बेटी है क्या कई बेटी हो तो हाथ हिला सकते हैं मेरा नाम अन्सुया बगेल पती का नाम अनुच बगेल हाथ उड़ाओ दिख गया हाँ दिख गये ठीक ठीक है बच्चल आए हो बेटा आया साथ में बाबू लेव गोदी में लियाओ इसको लियाओ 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 आजाओ एक बेलपत्र ले जामें 19 साल में मैं साथ बार मा बनी साथ बार मेरे बच्चों ने जनम लिया कोई देड़ साल का हो गया कोई दो साल का हो गया आखरी में साथ बार मा बनी और साथ बार ही मेरे बच्चे समाप तो कोई ढाई साल का चले जाता कोई छे महिने का चले जाता कोई आठ महिने का चले जाता कोई बच्चा देड़ साल का होकर चले जाता ऐसे मैं साथ बार मा बनी पर मेरा बच्चा नहीं रखा तब 2022 में पहली बार कथा श्रवन करी और कथा श्रवन करने के बाद मैंने भोले नाद जी से किवल इतना ही कहा कि मेरा एक भी बच्चा मेरा जीवित नहीं है बाबा अब तेरे भरोसे में ये मैं आठ वी बार में गर्ब धारन करूं पर तेरे भरोसे पर धारन करूं बाबा कुछ कृपा करो भोले नाद जी से विंती करकर डाक्टर ने मना कर दिया था कि अब तुमारे घर उलाद नहीं होगी क्योंकि तुम्हारा गर्भ पूर्ण तरह से विकार हो चुका है साथ बार बच्चों ने जनम लेकर पूरा गर्भ तुम्हारा विकार हो गया तुम्हें उलाद नहीं होगी तब मैंने बाबा भोले नात के भरोसे पर आठवे बच्चे को जनम दिया और बाबा से विंती करी डाक्टर ने कहा तुम्हारे गर्भ में जो बच्चा है ये पूर्ण तरह से विकलांग है ये देख नहीं सकता, सुन नहीं सकता ये बच्चा पूर्ण तरह से विकलांग रहेगा पर मैंने मेरे बाबा के भरो से उसको जनम दिया आप गुरुदेव पशुपतिनात का ब्रत करती रही शिव के मंदिर जाती रही शंकर का चड़ा हुआ जल पीती रही और बाबा की कृपा से जब बच्चे ने जनम लिया डाक्टर कहते हैं ये बच्चा पून तरह से स्वस्त है मैं बाबा को नमन करने के लिया मैं बाबा को नमन करने के लिया एक शूपर करा गया भरोसा एक शंकर के पृति किया गया विश्वास शूपर करा गया भरोसा दड़ता एक हमें अलग उर्जा प्रदान करता है अलग उर्जा देखा पारवतिंगे शिवजी के सम्मुख में चिल्ला कर कर रही है माता पारवतिंगे